यही नौजवानों को रोज़ आए अधिया उत्तर पंडेश की जलता था जीवन ब्रतित करना पहुती जाता है कर पांच साल के बाद गजब संचार भाइल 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 पुर्टी के गाउं गाउं सबने तादवडे बाहरे माया कुरसी के गाउं गाउं सबने तादवडे बाहरे माया कुरसी के गाउं गाउं सबने तादवडे जी कुरसी की माया समझनी हो तो आप पुर्वान चल के जौन पूर चले आएं शिराजे हिंद के नाम से मशूर है चौदावी शताबदी में बता था फिरोशा तुगलत ने अपने चचेरे भाई जाना खान के नाम से इसका नाम जानपूर रखा कई चीजों के लिए जाना जाता है आप यहाँ पर चले आईए गोंती नदी शहर के बीच बीच बेच बहती है और शहर को दो हिस्सों में बाटती है डिवाइट करती है और जिसकी वज़े से इसे इस पार और उस पार कहा जाता और सबसे बड़ी बाती है कि इस मूली के लिए यह शहर बहुत मशूर है यहाँ पर समाजवादी पार्टी का भी राज रहा है इससे बड़ी बात यह है कि बनारा सिलाबाद और लखनों के बीच में ये बसा और सर विजेशंकर उपादिया जी जाहिर सी बात है कॉंग्रेस के आपके विधायक नदीम जावेद है राश्ट्री प्रवक्ता भी है पहला सवाल आप से ही होगा पाफ साल नदीम जावेद मे का सड़क का शहर का जो प्रडिक्शन जो उत्वादन है जीतना आपको बता है सादे आपको पता है वो एनिसकी सरके में शहर उंकी बात करता हूं विदान सभा जोनपूर की बात कर रहा हूं। अस्थान है वो दूसरा कोई भी नेता ऐसा नहीं जो सुरेंजी का मुकाबला कर सके उनकी इमानदारी उनका काम उनकी सारी चीज़े हैं। यह जो पंक्ती है यहां के शिक्षाविदों की है जाने माने यहां के व्यापारियों की है बहुत गर्मान लोग यहां पर हैं। यह न्यायाली आदेशों पर चलती थी कि अपनी इच्छा सक्ती पर चलती थी। तवाल नहीं मैं यह देख रहा हूं कि लगातार विकास की बात सारी पाड़ियां कर रही हैं। सारी पाड़ी के पर निदी। अगर सरकारें बनेंगी तो विकास नहीं तो करेंगी क्या। और विकास नाम का बच्चा सबका पैदा होता है। समाजवादी पार्टी के वरिष नेता भी आप हैं। यहां की जनता का यह कहना है कि इमानदारी से जो विकास होना चाहिए था वो इमानदारी से विकास किसी भी नेता ने किया नहीं। ये गलत कहते हैं हमारी जनता को मालूम होना चाहिए विकास जिसको भी मौका मिला सब ने किया है और विकास के लिए कोई निता ऐसा नहीं है जिसके पास जित्ता साधन था विडाय के दी परवांचल निदी और गोंती एक्सम प्लान कोई पैसा आया और तमाम पैसा आता है ड लेकिन जनता के बीच में जो डिकता हो विकता है जो आजकल आकरसन की राजिनीट है पास्त फांचुरर से चलो तिरही खाने जाओ तो भी वह मझा है आपका इशारा किसकी तरफ तरफ इसकर इसकर इशारा तो बताईए इसकर तो बताईए उन नेता की कह रहे हैं जो प्रत्यासी चलने हैं आपने देखा आओका तीन बार से पिछले 15 बार से जौनपूर नगर में नगरपालका का चेर्मेन बहुजन स्वाज पार्टी को रहे हैं उन्हों दिने शंडन जी और वही इस बार प्रत्यासी हैं पूरी जंता जौनपूर के उनके 15 साल के कारकाल का ज कि नव विधान सवा सीटों में हमने साथ विधान सवा सीट आपको दे दिया फिर भी एगर दिवानी कचा जिस ओलन गंदा आ जाई है तो खांसते खांसे आदमी को तबियत खरा हो जाता हूँ कि दिल की तसली के लिए वाइदा तो कीजिए हम जानते हैं आप से कुछ किया जाए जानपूर के बारे में एक बार जरूर बता देना चाहूंगा यहां की खुबसूरती है कभी भी धर्म के नाम पर ये शहर कभी भी बटा नहीं है चाहे वो छेदिसमों ने से देखिए यह तालियां यह बता रही है यह आम जनता है आपना सवाल कीजे आप जी मेरा सवाल जो है भारती जनता पाड़ेगे कि वो विकास के नाम पर चुनाव लड़ेगी या जो है राम मंदीर के नाम पर चुनाव लड़ेगी और अगर उसे विकास या राम मंदीर मसे किसी एक चीज़ को छोड़ना होगा तो किसे छोड़ेगी तो जोती जी एक बार कुछ संगीत के साथ ही मैं इस प्रोग्राम को आगे बनाना चाहूंगा इक्षापुर्ती के घमासान छिड़ जाई आपन आपन इक्षापुर्ती के गाउं गाउं सब नेता दवडे बाहरे माया कुरसी के कुरसी की माया ओ, इस खुद्सूरा शहर में जरूर आई है, यहां पर भोजपूरी मिलती है और सबसे बड़ी बात यहां कि हिंदुस्तान के सबसे प्रसिद इमर्ती यहां पर मिलती है सबसे आगे-ागे ख़ड़े में विकास किया, विकास किया, अरे सहर में है कहां पान साल से, आप बताईए ने एक लोकल जर्नलिस्ट दीपू जी भी हमारे साथ में है, दीपू जी यहां का आपको क्या लगता है, कि जमीन पर जनता का मुद्दा क्या है लेकिन इंफर स्ट्रक्चर यहां पे है नि, रोजगार है नि, यहां परेटन के बहुत अच्छे अफसर हैं, लेकिन यहां पर जो भी जनलिस्ट पूछता है सवाल, राजनेताओं से, वो कहते हैं कि हम ये करेंग, वो करेंग, लेकिन हकीकत यह किसी ने कुछ ने किया, यह पूछे कि एक वात कि में अगर इनको विजय मिलती है तो क्या करेंगे हम अपने सपा के जो अपने विधायक पूर विधायक उनसे पूछना चाहता हूं वो कह रहे हैं कि विकास हुआ है तो क्या मैं ये कहना चाहता हूं कि जो विकास हुआ है वो ब्रेक लगा के हुआ है जै कहीं भी यहाँ पर तकनीकी सेवाओं के साथ साथ रोजगार नहीं है मोहिया करा रहा है भाजपा के मित्रों से सवाल है कि जब देश का पार्लामेंट का चुना हो रहा था तो आपने बताया कि अपकी बार मोधी सरकार अब आपने सरकार बनाया उत्तर प्रदेश की सरकार जब आप बनाने का दावा कर रहे हैं तो आपका मुख्यमंत्री का चेहरा कौन है देखिए भारती जनता पर्टी की पाहलामेंटी बोर्ड ने कहा है कि जब चुना हो जाएंगे और विधायक चुनेंगे क्या आपने कंग्रेस के सामने सरेंडर कर दीया ऐसा भी साथ सरेंडर नहीं किया है ंग्रेस हमारी सयोगी है हमारा मुख्यमंत्य अकलेश है अकलेश की चैजब यादो के नयूतिन ने पड़ेक विकास होगा लाइनएर मजबूत होगा नोट जो आई है तो पहले सुन दीजे चगबंदी आई खेद कम हो गया नसबंदी आई आबादी कम हो गया नोट बंदी इस प्लाई बिजनेस चोपट हो गया बार्दी रंता पार्टी को नहीं आने देना क्या मायावती विकास की गरंटी है क्या राहूल गांदी का फटा कुरता वोट दिलाएगा कांग्रेस का मिसन और बिजन राष्टी और प्रदेश अस्तर पर समाज में समरस्ता बनी रहे आर्थिक विकाशो देश में अमन सांती कायम रहे ये कांग्रेस का मिजन है और विजन है और कांग्रेस इसके लिए हर संगर्थ हमें सा करना कैसे नेतन के तरकी इतना तेज हो खेला इंजीनियर ही क्यों यहां से जौनलिस्ट क्यों ना पैदा हो यहां से साइंटिस्ट क्यों ना पैदा हो यहां से क्यों ना मुख्य मंत्री बने प्रवान मंत्री क्यों ना बने यह बनारस जैसा क्यों नहीं होना चाहिए यह तमाम सवाल है पूर्वांचल के सवाल है जौनप प्राइबादी लोग जिस राज्टे पर पुनेश कुदे के जा रहे हैं, यही नौजमानों को रोज जाना है, अधिया उत्तर पंदेश की जलताना, जीमन बेतीत करना, भूब की जाना है,